मुझे अचानक से हेयरफॉल क्यों होने लगा है? कहीं मेरे हेयरफॉल के पीछे कोविड-19 का हाथ तो नहीं है? आखिर मेरे बाल क्यों झड़ रहे हैं और मुझे कम उम्र में ही हेयरफॉल क्यों हो रहा है? इस तरह के सवाल अगर अक्सर आपके जहन में भी आते हैं तो अगले 20 मिनट के लिए टीवी से चिपक कर बैठें, क्योंकि इन्हीं 20 मिनटों में हम देने वाले हैं आपके हर सवाल का जवाब। पहले एक नजर डाल लेते हैं आंकड़ों पर। दुनिया भर में दो फीसदी लोगों को गंजेपन की समस्या है और तकरीबन 1600 लाख में गंजापन हो सकता है। खाली अमेरिका की ही बात करें तो यहाँ तकरीबन सड़सठ लाख लोगों को रिस्क है कि वे अपने बाल खो सकते हैं। अब बात करें भारत की तो भारत के युवाओं में हेयरफॉल के पीछे तनाव, डेंड्रफ, अनुवांशिकी बड़े कारण हैं। इसके अलावा कम उम्र में बाल झड़ने की कुछ वजहों में तनाव, नींद की कमी और खान-पान में किसी तरह का गलत इस्तेमाल यानी कि गलत खान-पान शामिल है। नमस्कार, मैं हूं Anita Sharma और आज बात करेंगे आपकी सेहत की और जानेंगे कि आखिर हर तरफ से आजकल ये हेयरफॉल की शिकायतें इतनी क्यों बढ़ गई हैं। मेरे साथ हैं डॉक्टर प्रदीप सेठी, डॉक्टर एरिका। इनसे जानते हैं कि आखिर हेयरफॉल के पीछे जो इतने मामले बढ़ रहे हैं वजह क्या है। डॉक्टर प्रदीप, कोविड-19 के बाद लोगों ने ये बहुत शिकायत की है कि उनके बाल झड़ने लगे हैं, इसके पीछे कई दूसरे कारण दिए जा रहे हैं, तो क्या वाकई कोविड-19, कोविड इसके पीछे की एक वजह है जो अभी रिसेंटली हम देख रहे हैं कि बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं?
यस, कोविड एकदम एक बहुत बड़ा कारण था लोगों को जो बाल झड़ रहे थे। तो उसमें बाल, कोविड क्या होता है कि बॉडी को एक बड़ा सा स्ट्रेस देता है, एक मेडिकल स्ट्रेस है। तो बॉडी की जो मेन एनर्जी है वो वाइटल ऑर्गन्स या जो मेन हमारे एसेंशियल ऑर्गन्स है, विसरा है अंदर, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वो एनर्जी कंजर्व होता है और बाकी जो नॉन एसेंशियल ऑर्गन्स है इंक्लूडिंग हेयर, उससे एनर्जी को विड्रॉ किया जाता है। तो वो एक टेक्निकल चीज़ है कि मैनेजमेंट ऑफ द एनर्जी हुआ। <clears throat> तो हेयर जो है आफ्टर कोविड दो तीन महीने के अंदर अंदर वो हेयर एकदम सीवियरली फॉल करते हैं, अगर सीवियर कोविड हुआ है तो, और करीब दो तीन महीना वो रहता है। बट अच्छी न्यूज़ ये है कि वो हेयर फॉल जैसे ही कोविड से हम रिकवर करते हैं, फिर से सारे के सारे बॉडी में हेल्थ अच्छे से रीएस्टेब्लिश हो जाता है। तो ये हेयर फॉल भी कम होके धीरे धीरे रिकवर करता है ऑफ इट्स ओन। जब आपके हेल्दी डाइट्स लेते हैं, हो सकता है सात आठ महीने एक साल लग सकते हैं पूरा नॉर्मल हेयर होने में, बट अगर थोड़ी सी सप्लीमेंट्स लिए, डॉक्टर के कंसल्टेशन करके ट्रीटमेंट करवाया तो थोड़ा जल्दी रिकवर हो सकता है। बट यस, कोविड जिन जिन को हुआ है, आ, मुझे भी हुआ था, थोड़ा सा सेकंड फेज पे हुआ था, बट एंड हेयर फॉल वाला एक्सपीरियंस जो लोगों को हुआ है कोविड के बाद, uh, एकदम एक्सप्लेन्ड है और होता है।
जी जी हम्म हम्म। डॉक्टर एरिका, ये तो बात हुई कोविड से होने वाले हेयरफॉल की, क्या कुछ और भी कारण हैं जो हेयरफॉल के पीछे हैं?
जी, मेल पैटर्न गंजापन जो मेल्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण है बॉल्डनेस का, वो यूजुअली हेरिडिटरी रीजंस की वजह से होता है कि किसी के फादर, ग्रैंडफादर को या नाना जी या मामा जी की साइड से उनको इनहेरिट हुआ और उनको बॉल्डनेस हो सकता है। जो चीज़ नई इवॉल्व हो रही है वो ये है कि हमारे पास अब इसका एक इफेक्टिव सोल्यूशन है in terms of hair transplant. आपका हेयर लाइन पूरा चला गया है, माथा चौड़ा हो गया है, हेयर लाइन पीछे शिफ्ट हो गई है या कम्प्लीटली बॉल्ड पैच क्रिएट हो गया है, तो now we have options of restoring those hairs using a hair transplant surgery.
आपने वजहों की बात की, क्या पुरुष और महिलाओं में हेयरफॉल के पीछे की वजहें अलग-अलग होती हैं?
हाँ जी, डेफिनेटली। जैसे मैंने बताया पुरुषों में ये हेरिडिटरी प्रॉब्लम है जो आपने फादर या ग्रैंडफादर की तरफ से इनहेरिट करते हैं, जबकि अ, महिलाओं में ये जो कारण है हेयर फॉल का वो अलग होता है। जैसे कि खान पान में प्रोटीन की कमी, हार्मोनल इम्बैलेंस, स्ट्रेस, ये सारे कारण होते हैं फीमेल्स में hair loss होने के। एंड लकीली महिलाओं में बॉल्डनेस की प्रॉब्लम कम होती है, हेयर फॉल की समस्या हो सकती है। हेयर फॉल बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर जाए तब कम्प्लीटली बॉल्डनेस आता है, यानी एक पर्टिकुलर एरिया ऑफ स्कैल्प जो कम्प्लीटली विजिबल है और स्किन काफ़ी विजिबल है और हेयर एबसेंट है, उसको बॉल्डनेस बोलते हैं।
जी, आपने कहा कि महिलाओं में बाल झड़ते हैं, गंजापन कम आता है, लेकिन आजकल ये भी बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है कि हेयर थिनिंग बहुत हो रही है, पूरा स्कैल्प नज़र आने लगता है, उसके पीछे अ, किस तरह के कारण हो सकते हैं या उसको ठीक करने के लिए क्या विकल्प हैं?
आ, जी, तो अगर आपका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और कम्प्लीटली बॉल्डनेस आ गया है, तब आप हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी के लिए ऑप्ट कर सकते हैं, जिससे उन ए, उस एरिया में बालों को वापस उगाया जा सकता है। बट वो पुरुषों में ज़्यादा कारगर है। अ, महिलाओं में हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी उतना कारगर नहीं है, ठीक है। उनको दवाइयों से अ, उसमें इम्प्रूवमेंट होने के बहुत हाई चांसेस रहते हैं। तो महिलाओं में वो सर्जरी जो है सेकेंड ऑप्शन के रूप में एक्सप्लोर की जा सकती है।
डॉक्टर प्रदीप, डॉक्टर एरिका ने बात की ट्रांसप्लांट की। बीते साल में हमने कुछ बुरी खबरें सुनी जो हेयर ट्रांसप्लांट से जुड़ी हुई थी। लोगों ने हेयर ट्रांसप्लांट कराया और उन्हें अपनी जान से हाथ भी धोना पड़ा। तो ये क्या ये एक रिस्की ट्रीटमेंट नहीं है जिसके लिए जाया जाए? कुछ और नेचुरल ऐसे कुछ प्राकृतिक नुस्खे हों जिनसे आप अपने बालों को बचा सकें या गंजेपन से निजात पा सकें?
जैसे डॉक्टर आरिका ने बताया कि जो hair loss मेल में होता है उसको हम एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया बोलते हैं, गंजापन हिंदी में बोलते हैं। तो that is because of the male hormone. तो जेनेटिकली जो ससेप्टेबल हैं और मेल हार्मोन तो होता ही है, तो उनको वो गंजापन आ सकता है। तो उसको प्राकृतिक तरीके से उसको रोकने का कोई तरीका है ही नहीं। बट गंजापन कुल मिला के कोई बीमारी भी नहीं है, एक ऑर्गेनिक चीज़ है, किसी को जल्दी होता है, किसी को लेट होता है, किसी को होता ही नहीं। तो अगर कोई गंजा है तो वो अनलकी है, अगर कोई गंजा नहीं हो रहा है तो लकी है, दैट्स इट. हाउएवर जैसे डॉक्टर आरिका ने बताया कि इसका एक साइंटिफिकली एक प्रूवन मेथोडोलॉजी हेयर ट्रांसप्लांटेशन का ऑलरेडी काफ़ी इवॉल्व हो चुका है, लोग उसको काफ़ी अच्छे से आ, उसको एक्सेप्ट कर चुके हैं ऑल ऑफ द वर्ल्ड, तो ये हो रहा है। बट जो सब आपने जो इनिशियली जो सवाल का था पोर्शन था कि रिस्की है, हाथ धोना पड़ सकता है जान से भी, तो वो कैसे? तो अगर आपने अनरेगुलेटेड you know जगह पे गए, ऑल ओवर वर्ल्ड ऐसे अनरेगुलेटेड जगह हैं जहाँ क्वालिफाइड लोग नहीं होते, उनको स्किल नहीं होता, बट uh, लोगों को लगता है बड़ा सुपरफिशियल काम है तो कोई भी कर सकता है, तो लोग करवाते भी हैं, तो उसमें जी जी तो कहीं ना कहीं उसमें आपने कटिंग करी, क्या कटिंग करी?
जी डॉक्टर। हम्म, हम्म,
आपने अपनी सेफ्टी की कटिंग कर ली, तो कटिंग द एजेस बोलते हैं, तो आपने कटिंग करी तो उसमें कहीं कोई दवाई का रिएक्शन हो गया।
हम्म।
लोग यूजुअली बड़े रिएक्शंस प्रोसीजर से नहीं होता, रिएक्शंस दवाइयों से होती है, ओवरडोजिंग हो जाती है, तो उससे रिएक्शंस होते हैं। तो उसमें अगर क्वालिफाइड टीम नहीं है, इंटेलिजेंट टीम नहीं है, रेगुलेटेड जगह नहीं है, तो फिर आपको ऐसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो वही लोग फिर हेयर ट्रांसप्लांट को जो पूरा जो पूरा मेथोडोलॉजी टेक्निक को, पूरा इंडस्ट्री को बैड नेम लेके आते हैं। तो जब जब कोई हेयर ट्रांसप्लांट के बारे में सोचे तो एकदम रिसर्च करना चाहिए।
जी।
रिसर्च में मिनिमम छः महीने से एक साल लगता है। इंटरनेट पे जाइए, डिफरेंट डिफरेंट पेशेंट के थर्ड पार्टी फोरम से वहाँ जाइए, खूब सारे क्लिनिक में जाइए, देन बहुत सारे पेशेंट जिन्होंने काम करवाया ऐसे उनसे मिलिए, तो कोई जल्दीबाजी नहीं है, एकदम आराम से सोच के कर सकते हैं। अगर आपने सोचा कि ज्योग्राफिकली मेरे घर के बाजू में है या फिर कॉस्ट काफ़ी कम है, तो ये दो पैरामीटर अगर आपने पकड़ लिया तो रिस्क बढ़ सकता है आपके you know काम खराब होने में और बाकी साइड इफेक्ट आने में। अगर आपने टाइम लिया छः महीने से एक साल, हो सकता है कि आपके बजट में और आपके you know comfort zone की जो रेंज है जहां आप जा सकते हैं geographical as well as financially, आपको मिल जाएगा।
जी जी डॉक्टर। हमारे साथ इस वक्त पहुंच चुकी है एक बड़ी हस्ती बोनी कपूर जी, जो आजकल चर्चा में है अपनी फिल्म मैदान को लेकर और साथ ही साथ अपने नए लुक को लेकर भी। हाल ही में उन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट कराया है और उनसे उनकी फीडबैक लेते हैं, जानते हैं कि उनका अनुभव और उनकी जर्नी इस पर कैसी रही। बोनी कपूर जी।
नमस्कार, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून। जिस जिस वक्त ये टेलीकास्ट हो रहा, सबको सलाम, सबको नमस्ते। मेरी जर्नी जो बाल लगाते हुए हुई थी, मुझे पता नहीं चला कैसे तीन दिन कट गए। तीन सेशन में ये हुई है। आई थिंक सात हज़ार इम्प्लांट लगाए इन्होंने और अब बोल रहे हैं तीन हज़ार और लगाएंगे। ये तीन दिन की जर्नी मेरे लिए हंसती खेलती जर्नी थी, क्योंकि मुझे मुझे पता ही नहीं चला कि मेरे बाल उग रहे हैं, लगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये। तो हल्के हल्के प्रिक लगते थे और हर एक घंटे में मुझे ब्रेक दिया जाता था।
And end of the day I was going home feeling a little, little heavy on my head, but at the same time the happiness that I'm getting my hair back. And he handled the entire procedure very, very nicely, very, I mean, he was an entertainer. He never let me feel that there's a procedure going on. So that was the best part of the surgery. And, uh, he's basically not just a surgeon. I will not call him a surgeon, I'll call him an artist.
Mister Kapoor, normally क्या होता है कि आपकी इंडस्ट्री में लोग हाइड करते हैं चीज़ों को कि उन्होंने कोई सर्जरी ली है या कोई इस तरह की ट्रीटमेंट कराई है, लेकिन आपने चुना कि आप खुलकर इस पर बोलेंगे, तो इसके पीछे क्या वजह रही?
इसके पीछे ये है कि मुझे ऐसा लगता है ऐसे टैलेंटेड आदमी को पुश करना चाहिए, ऐसे टैलेंटेड आदमी को मतलब हर जगह मशहूर करनी। लोग टर्की जाते हैं, दुबई जाते हैं, पता नहीं अलग-अलग देश जाते हैं, और मेरा ऐसा ख्याल है कि इनसे बेहतर कोई इस काम के लिए, इस प्रोसीजर के लिए बाल उगाने वाला इनसे बेटर मालिक कोई नहीं है।
तो आपने, आपने ये कब तय किया कि आप हेयर ट्रांसप्लांट के लिए जाएंगे?
खैर ऐसे ही एक दिन मतलब ये मुझे मिलते रहते थे, जब भी मैं दिल्ली आता था कहीं ना कहीं टकरा जाते थे। कितनी अच्छी पर्सनालिटी, कितना अच्छा ये है, पर एक जगह हम मार खाते हैं। तो मैंने कहा मुझे पता है मैं हाइट बॉडी और फेस से मार खाता हूँ। बोलता नहीं हाइट बॉडी फेस ठीक है, खाली सर बालों से मार खाते हैं आप, ऐसे ही था ना। तो मैंने कहा इसका इलाज क्या है? तो इन्होंने कहा इलाज मेरे पास है, मेरे, मेरे स्टूडियो आइए, मेरे क्लिनिक में आइए। और मैं, मेरे को इन्होंने पूरी नुमाइश दी कुछ गंजों की जिनके बाल आ गए थे। तो वो देख के मैं भी इंस्पायर हो गया। तो मैंने बोला अभी लाइफ में ये भी करके देख लूँ।
हम्म, जी, आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे कि क्या उनको वो नॉर्मल है, अगर हेयरफॉल है तो ठीक है, इसमें समस्या क्या है, या फिर वो अपने लिए कुछ विकल्पों को चुने?
खैर मैं आजकल के युवा को ये कहना चाहूँगा आपके माध्यम से, खैर बाल झड़ना, I think this is something which is in every, you know, it depends on the DNA and depends on hair. मेरे ख्याल में कुछ स्ट्रेस भी रीज़न हो सकता है कि बाल लोगों के झड़ जाते हैं। मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मुझे, अ, पूरा पता नहीं है, पर मुझे इतना पता है कि मेरे मदर के फादर बॉल्ड थे, तो शायद I have inherited from him. Plus there was definitely a stress in a period of time, तो maybe that was the reason. I really don't know the reason. पर युवा को ये कहना चाहूँगा कि भैया स्ट्रेस कम लें, और अगर बाल झड़ रहे हो तो घब-, घबराएं नहीं है, बिना, बिना किसी वजह से झड़ रहे हो तो। You have a doctor here in our country who is the best at at this job, and he can make you feel younger, he can make you, I mean the entire growth will be normal. आपको लगता है ना मेरा कुछ, जिसको पता नहीं हो कि मैंने ट्रांसप्लांट किया, उनको तो लगता है ये मेरा हेयर स्टाइल है, ये मेरा personality is with this hair.
जी। जी, जी।
तो इन्होंने मुझे चैलेंज दिया कि कुछ दिनों के बाद जैसे इनके बाल घुंघराले और पूरे एक, एक है ना इनके बाल,
यस, अभी सर के अभी तीन महीने ही हुए हैं तो आठ नौ महीने में बाल आएंगे। तो हमने सर को बोला कि
और मेरे इन जैसे बाल नहीं आए तो मैं इनका क्लिनिक पूरा बंद करवा दूंगा।
एकदम धन्यवाद।
डॉक्टर एरिका, बात अब बालों की हो रही है तो आप फटाफट से, हमारे पास बहुत कम टाइम बचा है, आप ये कुछ टिप्स दे पाएं कि आप कैसे अपने बालों को हेल्दी, घना और काला लंबा रख सकते हैं।
बस सबसे पहले तो जो सर ने बोला स्ट्रेस, अ, कम लेना है। स्ट्रेस कम लेने में नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। नींद को एक हम सबसे ज़्यादा लास्ट प्रायोरिटी रखते हैं। नींद को अच्छे से करना है, डाइट बहुत अच्छे से आपको फॉलो करना चाहिए। बालों में बहुत तेज़ गर्म पानी एक्सपोज नहीं करना चाहिए, माइल्ड शैम्पूज़ यूज़ करना चाहिए, बालों में एक्सेसिव केमिकल ट्रीटमेंट्स ना करें। तो यही दो तीन, अ, चीज़ों से आप बालों को अच्छा मेंटेन कर सकते हैं।
जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको अपने सभी सवालों के जवाब ज़रूर मिले होंगे। आपकी सेहत की बेहतरी पर जल्द ही एक और मुद्दे पर हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखें, सेहतमंद बने रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और एनडीटीवी देखते रहें। शुक्रिया डॉक्टर, शुक्रिया मिस्टर कपूर।
एनडीटीवी के साथ साथ मेरी फिल्म मैदान भी देखते रहे ना।
हाँ बिल्कुल, मैदान को ज़रूर जाकर देखें सिनेमा हॉल्स में और आपके ओटीटी पे, ओटीटी पे वो।
ओटीटी पहले सिनेमा हॉल पे जाए, क्योंकि कहीं पे मेरे को थोड़ी सी निराशा है कि जितने लोग जित, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वैसी गई नहीं।
हम्म।
मुझे प्यार बहुत मिला है, पिक्चर की तारीफ बहुत हुई है, जैसे आपने भी कहा, पर लोग क्यों नहीं जा रहे?
तो आप जाते जाते आप ज़रूर कुछ बताइए अपनी फिल्म के बारे में।
खैर मेरी फिल्म ये अद्भुत फिल्म है, मुझे लगता है this is one of my pride possession, this is a jewel in my, I have made 45 films in the last 45 years, this is my 45th film और इसमें मेरे डायरेक्टर ने बहुत ही उम्दा काम किया है, सब आर्टिस्टों ने उम्दा काम किया है, पिक्चर सबको अच्छी लगी है।
जी जी जी
मतलब इस पिक्चर को जो रिव्यू मिले, मुझे लगता नहीं कि आज तक कोई फिल्म को, मेन स्ट्रीम फिल्म को ऐसे रिव्यू मिले हुए, 4 star, four and half star, and I M B D पे it's eight, rated 8.9 against 10, but still जो, जो फिल्म गोइंग you know main जनता है ये।
जी, चलिए, जी। नहीं, बिल्कुल हम उम्मीद करते हैं कि फिल्म काफ़ी अच्छा करेगी और अब इस मैसेज के बाद और अच्छा करेगी। आपसे जल्द ही दोबारा मिलते हैं, आप जुड़े रहिए NDTV India के साथ।